इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
लेकिन ये भी लिखा गया है कि गजवा हिंद के बारे में भी लिखा गया है, अटक का दरिया दो दफ़ा रंगीन होगा खून से और अफगानिस्तान की फौजें अटक तक पहुंचेंगी। ये सारी पेशनगोई उन्होंने की। लेकिन उसके बाद शुमाल मशरिक से फौजें उठेंगी, ठाट टोलियों में से लोग आएंगे उज़्बेकिस्तान, उज़्बेकिस्तान से। ये खुरासान की बात की है, खुरासान यहाँ लाहौर तक बनता था, पुराना खुरासान।
तो ये तो पढ़ना चाहिए लोगों को, है ना?
हाँ, तो फिर वहाँ से शुमाल मशरिक होएगी, शुमाल मशरिक फौजें निकलेंगी, तब आप वो कश्मीर फतह करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह।
मैं आपसे।
हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। पहला तो ये है कि शोएब अख्तर ने यह कहा है कि हम पहले कश्मीर फतह करेंगे और फिर गजवा हिंद के तौर पे पूरे हिंदुस्तान को फतह करेंगे। तो शोएब अख्तर को मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि तुमने इंडिया में बड़ा पैसा कमाया है, तुम वो हरामखोर इंसान हो, एहसान फरामोश इंसान हो कि इंडिया के लोगों ने तुम्हें इतना प्यार दिया, इतना पैसा दिया, इतना मान दिया, लेकिन हो तो बेगैरत रावलपिंडी के ना। रावलपिंडी से कोई इंसान का बच्चा तो पैदा हो नहीं सकता, क्योंकि आफ्टर ऑल रावलपिंडी ही जीएचक्यू है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा चकला है, जिसकी कोई लिमिट नहीं है बेगैरती की, बेहयाई की, बेशर्मी की। तो शोएब अख्तर जो Pakistan बचा है ना, उसको पहले बचा लो। और जिस फौज के लिए तुम कह रहे हो कि वो इंडिया फतह करेगी, वो बेगैरत फौज ही 93,000 रोज एक इंडियन जनरल आता था तो उसके आगे अपनी पतलून उतार के पिछवाड़ा दिखाते थे, और उनके साथ क्या क्या होता रहा है कि जिंदा है काफी, जाके पूछ लो उनसे। तो बेगैरत तुम लोगों में, तुम्हारी फौज में वो टप्पड़ नहीं, तुम्हारी फौज है ना वो सिर्फ और सिर्फ बेगुनाह सिविलियन पंजाबियों को मुसलमान है। तुम हिंदुओं की बात कर रहे हो, यहां मुसलमानों का कत्लेआम करते हैं। बेगुनाह सिविलियन बलोचों को मारती है, सिंधियों को मारती है, मुहाजिरों को मारती है और पठानों को मारती है। ये प्रोफेशनल आर्मी से लड़ने के इनके पास बॉल्स ही नहीं है, ये लड़ ही नहीं सकते, ये नामर्द हैं।
ये हराम खोर पाकिस्तानियों का पैसा भी लूट रहे हैं और पाकिस्तानियों को मार रहे हैं। तो शोएब अख्तर, लानत है तेरी शक्ल पे, तेरे बाप की हिम्मत नहीं है। तू इंडिया की बात करता है, ये बा, बा, बाकी पाकिस्तान को बचा लो, ये भी नहीं बचा सकते। तुझे आज के जो पाकिस्तान के प्रोविंसेस है ना, सिंध, बलोचिस्तान और केपी के, वहाँ पे वीज़ा लेके जाना पड़ेगा और वीज़ा भी हम लोग तुम्हें नहीं देंगे, समझे ना? समंदर देखने को तरस जाओगे तुम। तो यह है तुम्हारी औकात। अब दूसरी बात कि तुम जिनकी दलाली कर रहे हो ना, उन्होंने एक जाहिलों की, एक दहशतगर्दों की, रिलीजियस बिगोट्स की वो फौज तैयार की है जो तुझे ही काफिर कह रहे हैं। मौलवी और ये सारे देख ले, क्योंकि तूने एक मैरी क्रिसमस का पोस्ट लगा दी है, ट्वीट कर दी है, वो कह रहे हैं कि शोएब अख्तर ही काफिर हो गया है। तो भाई साहब, तेरी आर्मी ने जो हाथियों की फौज तैयार की न, तो वो पोरस का हाथियों की तरह तुम लोगों पे ही चढ़ाई करने वाली है। ये खादिम गालवी जैसे लोग ख़त्म नबूवत के नाम पे जो तुम लोगों ने जो ये जाहिलों की फौज तैयार की है, एक तरफ तालिबान की फौज तैयार की है, ये सब तुम लोगों के कत्ल आम करेंगे। तुम लोगों की फौजियों की जूं जूं चीज़ें बाहर आएंगी ना कि कितने बड़े मुसलमान हैं तुम्हारे ये फौजी जो रोज़ शाम को बैठ के विस्की का गिलास टकराते हैं, उनका हशर बुरा होने वाला है और उनके साथ तुम जैसे दलालों का भी हशर बुरा होने वाला है। शायद तुम्हारे जहन में कहीं ये है, जैसे शाहिद आफरीदी के भी जहन में ये खन्नास आ गया है कि जब इमरान खान जैसा इडियट गधे का बच्चा पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बन सकता है, डोंकी किंग बन सकता है, तो शायद मेरी भी बारी आ जाए। तो कोई बात नहीं, लेकिन शायद पाकिस्तानी ना बचे कि तुम लोगों की बारियां आए। यह था शोएब अख्तर। दूसरा मेरा मुद्दा था कि सिंध पाकिस्तान का रिचेस्ट प्रोविंस है, पाकिस्तान के नेशनल एक्सचेकर को सबसे ज्यादा पैसा देता है। सिंध पे कब्जा है।
तो दोस्तों ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म, आप ये वीडियो यहाँ से छोड़कर जा सकते हैं। तो आपने सुना पाकिस्तान के नागरिक रह चुके आरिफ अजाकिया को। आरिफ अजाकिया आप जानते हैं ये पाकिस्तान के कराची शहर से इनका रिलेशनशिप है और ये वहीं पर पड़े पले बड़े और कराची के ये मेयर भी रह चुके हैं। कराची के मेयर उस टाइम पे थे, मतलब उस टाइम पे कराची इस तरीके से डिवाइड था कि उस टाइम पे ये जमशेद टाउन के मेयर थे। आपने इनको अगर सुना है तो आपने डेफिनेटली इनसे ये भी सुना होगा। तो दोस्तों ये एक्सप्लेन कर रहे हैं शोएब अख्तर के द्वारा दिया गया कंट्रोवर्शियल बयान। शोएब अख्तर ने बोला था कि भारत पर होगा गजवाए हिंद और कश्मीर फतह होगा, फिर ये होगा इस्लामी झंडा फहरेगा। मतलब आप समझ सकते हैं वो गजवाए हिंद की थ्योरी अगर आपने पाकिस्तान के बहुत सारे मौलवियों को सुना हो, जैसे कि और बहुत सारे लोगों को, जैसे कि आपने ओरिया मकबूल जान को सुना हो, जैद हामिद को सुना हो तो आपको पता होगा गजवा हिंद क्या है। गजवा हिंद का बेसिकली मतलब है भारत में इस्लामी शासन, सारे लोग मुस्लिम होंगे। और गजवा हिंद नहीं है एक्चुअली में ये मुस्लिम मतलब मुस्लिम लोगों की ये एक थ्योरी है कि सारी दुनिया के लोग मुसलमान होंगे। जब मतलब ऐसा कुछ इनका चलता है तो आप समझ सकते हैं ये भी जो भी है मतलब ऐसा कुछ है। तो वही बात शोएब अख्तर ने की है। आपको बता दें कि शोएब अख्तर अब ठीक है, क्या कर सकते हैं। शोएब अख्तर आप जानते हैं कितना बड़ा दोगला है। शोएब अख्तर ने इंडिया में कितना पैसा कमाया है, कितना काम किया। शोएब अख्तर को आप जानते होंगे, लगभग पाँच साल तो इसने इंडिया में रहा और ये खुद ही बोलता है कि मेरा वहाँ का PAN card, Aadhaar card, bank account, tax pay करने का सब सिस्टम मैं वहाँ बना चुका था, मेरा सब कुछ है, मैं मुंबई में काफ़ी रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं आप शोएब अख्तर, वैसे शोएब अख्तर को इंडिया में बहुत प्यार मिला है, इसमें कोई दो राय नहीं है, शायद सबसे ज़्यादा प्यार मिला हो एज अ पाकिस्तानी कोई क्रिकेटर। हालांकि मेरी नज़रों में तो ये शोएब अख्तर बिल्कुल भी प्यार के काबिल नहीं है, क्योंकि दोगले इंसान को कभी प्यार नहीं मिलना चाहिए, जैसे कि शाहिद अफरीदी, शोएब अख्तर। वसीम अकरम उस लिस्ट में आ सकते हैं, क्योंकि वसीम अकरम जैसे क्रिकेटर कभी दोगले नहीं होते, मतलब डबल स्टैंडर्ड वाली बातें नहीं करते। तो अब शोएब अख्तर को मैं क्या बोलूँ, अब आपने खुद ही सुन लिया। और यहाँ पर जो पाकिस्तान के ही एक नागरिक रह चुके जो हैं एक्स नागरिक आरिफ अजाकिया ने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया शोएब अख्तर के बारे में। इनका आप समझते हैं, आप ये बिलोंग करते हैं रावलपिंडी से, और रावलपिंडी का ही शायद ये हिस्ट्री जाने ना, और यहाँ पर ये वीडियो में शोएब अख्तर लाहौर की हिस्ट्री बता रहे हैं। मतलब आप समझ सकते हैं रावलपिंडी का नाम ही ये लोग शायद एक्सप्लेन ना कर पाएँ, रावलपिंडी शहर किसने बसाया ये तक एक्सप्लेन ना कर पाएँ, रावल का मतलब क्या होता है ये तक एक्सप्लेन ना कर पाएँ कि रावल का मतलब क्या होता है। रावल का मतलब, रावलपिंडी शहर आपको पता होगा बप्पा रावल ने बसाया था। बप्पा रावल वहाँ के एक राजा हुआ करते थे। ये इनका मतलब ये शायद इनका मतलब बहुत पुराना ताल्लुकात है महाराणा प्रताप की, ये बहुत पुराने वंशज हैं, मतलब आप समझ सकते हैं। बप्पा रावल ने रावलपिंडी बनाया था, बहुत समय पहले की बात है। और रावल का मतलब आप समझते हैं क्या है, रावल लॉर्ड शिवा शंकर जी का एक नाम है। और पिंडी का मतलब आप एज यूजुअल आप जानते ही हैं पिंडी क्या होती है, पिंडी जो शंकर जी की पिंडी होती है, मतलब आप समझ सकते हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। और ये शोएब अख्तर रावलपिंडी का है, इसको रावलपिंडी का ही हिस्ट्री पता ना हो, और ये रावलपिंडी और लाहौर ये वो खुरासन ज़माने भर की बातें कर रहा है, तो आप समझ सकते हैं क्या बात है। ऐसे तो बहुत सारे पाकिस्तान के शहर है, जैसे मुल्तान जिसका ओरिजिनल नाम मूल स्थान है, जहाँ पर जैनिज़्म काफ़ी ज़्यादा तादाद में फैला था, लेकिन अब वहाँ पर जैन ही ना मिले, शायद आपको पता होगा। पेशावर का नाम आपको पता है, पेशावर का ओरिजिनल नाम संस्कृत में, जिसका मुझे एक्चुअल नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन उसका मतलब था कि फूलों की नगरी। आप समझ सकते हैं कि हर शहर के कुछ ना कुछ ओरिजिनल नाम है। हालांकि ये इन लोगों को इससे कोई भी मतलब नहीं है, इनके दिमाग में केवल एक भूत सवार है, इस्लामी भूत, तो वो अब वो निकलेगा, चाहे ये कितने भी पढ़े लिखे हों, चाहे कुछ भी हो। तो ठीक है, अच्छी बात है, वो भी अपने ख्यालात शेयर करें, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से भी लोग कमेंट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सबको सबको जीने का हक है, बोलने का हक है, बोलो, एंजॉय करो। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करो। धन्यवाद दोस्तों।